नमस्कार, जयतु Bharat GST and Other Laws discussion and analysis के आज के अंक में आपका स्वागत है।
GST के रिटर्न्स कुछ समय तक न फाइल करने पर GST का Registration कैंसिल कर दिया गया हो तो उस Registration को फिर से चालू करवाने के लिए या कैंसलेशन के ऑर्डर को रिवोक करवाने के लिए जो समय सीमा है वो बढ़ाता हुआ Notification number 34 of 2021 Central Tax dated 29 अगस्त 2021 जारी किया है। उसके बारे में पहले एक वीडियो में बना चुका हूं। उसी Notification से संबंधित कई जो प्रश्न उपस्थित हुए हैं उसका क्लेरिफिकेशन करता हुआ Circular number 158 oblique 14 oblique 2021 GST दिनांक 6 सितंबर 2021 Central Board of Indirect Taxes and Customs ने जारी किया है। पिछले वीडियो में GST नेटवर्क ने एक एडवाइजरी जारी की थी कि जहां पर GST Registration कैंसिल हो गया हो और उसे रिवोक करवाने की एप्लीकेशन रिजेक्ट भी कर दी गई हो, वे टैक्स पेयर भी फिर से एप्लीकेशन कर सकते हैं। उसके बारे में मैंने कुछ प्रश्न उपस्थित किए थे। उन सभी प्रश्नों का उत्तर मुझे लगता है इस Circular से मिल रहा है। पहला प्रश्न मैंने यह किया था कि क्या GST पोर्टल या GST नेटवर्क इस प्रकार का क्लैरिफिकेशन इश्यू कर सकता है, तो अब CBIC ने डिटेल्ड क्लैरिफिकेशन इश्यू कर दिया है, तो जिससे यह स्पष्ट हो जाता है कि इस प्रकार के क्लैरिफिकेशन CBIC को ही इश्यू करने चाहिए। दूसरा सवाल यह भी था कि क्या प्रॉपर ऑफिसर जिसने एप्लीकेशन ऑलरेडी रिजेक्ट कर दी हो या उसके अगेंस्ट में कोई अपील पेंडिंग हो तो भी वह प्रॉपर ऑफिसर इस प्रकार की revocation of cancellation of registration की एप्लीकेशन को फिर से कंसीडर कर सकता है। ऐसे केस में एपेलेट अथॉरिटी और प्रॉपर ऑफिसर दोनों के पास साइमल्टेनियस प्रोसीडिंग्स भी चल सकती है। अब इस इश्यू पर Central Board of Indirect Taxes ने इस Circular के माध्यम से पॉइंट वाइज डिटेल क्लैरिफिकेशन दिया है। GST का Registration कैंसिल हो जाए तो उसे रिवोक करवाने के लिए एप्लीकेशन की जाए तब क्या प्रोसीजर फॉलो करनी चाहिए, उसके बारे में डिटेल्ड गाइडलाइंस CBIC ने Circular number 148/4/2021 GST दिनांक 18 मई 2021 से जारी की थी।
CBIC ने Notification number 14 of 2021 Central Tax dated 1 मई 2021 जारी करके कोरोना की दूसरी लहर के कारण कई कंप्लायंस की डेट एक्सटेंड की थी, जिसमें revocation of cancellation of registration के लिए एप्लीकेशन करने की डेट भी 30 जून 2021 तक एक्सटेंड की थी। अब Notification number 34 of 2021 Central Tax dated 29 अगस्त 2021 जारी करके स्पेसिफिकली जो Registration क्लॉज बी और clause C sub section 2 of section 29 के अंतर्गत कैंसिल हुए हैं, अर्थात जो रिटर्न फाइल नहीं करने के कारण GST Registration कैंसिल हुए हैं, उन्हें रिवोक करवाने के लिए समय अवधि बढ़ाता हुआ यह Notification जारी किया है। Notification number 34 of 2021 Central Tax dated 29 अगस्त 2021 से यह प्रावधान किया गया है कि जो भी GST Registration cancellation का ऑर्डर हुआ हो, उसे रिवोक करवाने के लिए एप्लीकेशन करने की जो समय सीमा है वह यदि 1 मार्च 2020 से लेकर 31 अगस्त 2021 के बीच में फॉल होती हो तो उस समय सीमा को 30 सितंबर 2021 तक बढ़ाया हुआ मान लिया जाएगा। अब यहाँ पर यह सवाल उपस्थित होता था कि क्या जहाँ पर इस प्रकार की एप्लीकेशन टैक्स पेयर ने कर दी हो और प्रॉपर ऑफिसर ने उसे ऑलरेडी रिजेक्ट कर दिया हो, उस केस में फिर से एप्लीकेशन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर CBIC ने इस Circular के माध्यम से यह क्लेरिफाई किया है कि जहाँ पर प्रॉपर ऑफिसर ने ऑलरेडी रिजेक्ट कर दिया हो इस प्रकार की एप्लीकेशन को, वहाँ पर भी इस Notification का बेनिफिट मिल सकता है। जहाँ पर इस प्रकार के रिजेक्शन ऑर्डर के सामने टैक्स पेयर ने अपीलेट अथॉरिटी के समक्ष अपील की हो और वह अपील पेंडिंग हो तब भी बेनिफिट मिल सकता है, और यदि अपीलेट अथॉरिटी ने भी इस प्रकार की अपील को रिजेक्ट कर दिया हो तब भी इस Notification का बेनिफिट मिल सकता है। अर्थात Application for revocation of cancellation of registration किया हो और उसका स्टेटस कुछ भी हो तब भी इस Notification का बेनिफिट मिलेगा। इसी चीज को अलग-अलग बिंदुवार पॉइंट वाइज इस Circular में और विस्तार से समझाया गया है।
सबसे पहले जहां पर टैक्स पेयर ने उसका Registration कैंसिल हो गया हो, उसे रिवोकेशन करवाने के लिए एप्लीकेशन ही नहीं की हो, तब भी इस Notification का बेनिफिट लेते हुए 30 सितंबर 2021 तक एप्लीकेशन कर सकते हैं। लेकिन यहां पर यह बात ध्यान रखना आवश्यक है कि Registration cancellation का ऑर्डर 31 जनवरी 2020 के बाद का होना चाहिए, उसके पहले का होगा तो इस Notification का बेनिफिट नहीं मिलेगा। यहाँ पर यह भी लिखा है कि an appeal was filed against order of cancellation of registration and appeal has been rejected. जहां अपील रिजेक्ट हो गई हो वहां पर भी इस Notification का बेनिफिट लिया जा सकता है। सेकंड कैटेगरी, जहां पर GST Registration कैंसिल हो गया हो और उसे रिवोक करवाने के लिए, कैंसलेशन ऑर्डर को रिवोक करवाने के लिए एप्लीकेशन ऑलरेडी टैक्स पेयर ने फाइल कर दी हो जो प्रॉपर ऑफिसर के पास पेंडिंग हो, तो प्रॉपर ऑफिसर उस एप्लीकेशन को डिसाइड करते समय यह जो अभी नई समय सीमा Notification number 34 of 2021 Central Tax से बढ़ाई गई है उसे ध्यान में रखते हुए उस एप्लीकेशन को डिसाइड करेगा। जहां पर इस प्रकार की application for revocation of cancellation of registration file की थी, लेकिन प्रॉपर ऑफिसर ने उसे रिजेक्ट कर दी और टैक्स पेयर ने उसके सामने रिजेक्शन ऑर्डर के सामने कोई भी अपील फाइल नहीं की, ऐसे केस में टैक्स पेयर एक fresh application for revocation of cancellation of registration proper officer के समक्ष फाइल कर सकता है और प्रॉपर ऑफिसर इस Notification की समय अवधि को ध्यान में रखते हुए उस एप्लीकेशन को डिसाइड कर सकता है। जहां पर टैक्स पेयर ने application for revocation of cancellation of registration file किया हो, उसे प्रॉपर ऑफिसर ने रिजेक्ट कर दिया हो और उसके सामने टैक्स पेयर ने अपील फाइल की हो अपीलेट अथॉरिटी के समक्ष जो अभी पेंडिंग हो, तो उस केस में यह जो नए Notification के प्रोविजन है वह अपीलेट अथॉरिटीज के ध्यान में लाए जाने चाहिए और अपीलेट अथॉरिटी को इस नए Notification के प्रोविजंस को ध्यान में रखते हुए उस अपील को डिसाइड करना चाहिए। और जहां पर application for revocation of cancellation of registration tax payer ने फाइल की थी, जिसे प्रॉपर ऑफिसर ने रिजेक्ट कर दिया, उसके सामने अपील भी फाइल की, लेकिन अपीलेट अथॉरिटी ने भी उसे रिजेक्ट कर दिया, आज की तारीख में कहीं प्रोसीडिंग पेंडिंग नहीं है, तो ऐसे केस में tax payer fresh application file कर सकता है। यहाँ अपीलेट अथॉरिटी ने टैक्स पेयर की अपील रिजेक्ट कर दी हो, उस केस के अंदर फ्रेश एप्लीकेशन फाइल करनी चाहिए। ये बात कैटेगरी 1 में भी लिखी है और कैटेगरी 5 में भी लिखी है। दो बार एक ही चीज का स्पष्टीकरण इस Circular में दिया है, ऐसा प्रतीत हो रहा है।
पिछले अंक में मैंने इसके बारे में भी चर्चा की थी कि यह जो समयावधि है 1 मार्च 2020 से लेकर 31 अगस्त 2021 के बीच में वह आनी चाहिए, तभी इस Notification का बेनिफिट मिलेगा। उस समयावधि की गणना कैसे करनी है इसमें भी थोड़ी दुविधा है। अब इसके बारे में इस Circular से स्पष्टता की गई है। सबसे पहले यहाँ पर यह जान लेना आवश्यक है कि यह जो समयावधि है Application for Revocation of cancellation of Registration के लिए, वह सेक्शन 30 के सब सेक्शन 1 के अंदर 30 दिन की समयावधि दर्शाई गई है। इसके बाद में एक प्रोविजो ऐड किया गया 1 जनवरी 2021 से, जिसके अंतर्गत जॉइंट कमिश्नर और एडिशनल कमिश्नर को यह पावर दिया गया कि वह इस 30 दिन की समयावधि को और 30 दिन बढ़ाकर अर्थात 60 दिन तक कर सकते हैं, और कमिश्नर को यह पावर दिया गया कि वह इसे 60 दिन से आगे भी 30 दिन और बढ़ा सकते हैं, अर्थात 90 दिन कर सकते हैं। तो यह जो प्रोविजो है वह 1 जनवरी 2021 से लागू हुआ। क्योंकि यह प्रोविजो 1 जनवरी 2021 से लागू हुआ तो यह जो शुरुआत का पीरियड है 1 जनवरी 2021 से पहले का, उसमें इस प्रोविजो का लाभ नहीं मिल सकता। तो जो समयावधि 1 मार्च 2020 से लेकर 31 दिसंबर 2020 के बीच में आती है, वहाँ इस प्रोविजो का लाभ नहीं लिया जा सकता और जॉइंट कमिश्नर, एडिशनल कमिश्नर या कमिश्नर उस समयावधि को नहीं बढ़ा सकते। तो इसलिए जो Registration cancellation का ऑर्डर 31 जनवरी 2020 या उसके बाद में हुआ हो, उसी को इस Notification number 34 of 2021 Central Tax का लाभ मिल पाएगा। यह पहला स्पष्टीकरण है शुरुआत की डेट के लिए 1 मार्च 2020 के लिए। आगे की जो 31 अगस्त 2021 का है उसके लिए अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग स्पष्टीकरण दिया गया है। जहाँ पर Application for Revocation of cancellation of Registration करने का 90 दिन का समयावधि 31 अगस्त 2021 को समाप्त हो जाती है, तो उस केस में इस समयावधि को 30 सितंबर 2021 तक बढ़ाया हुआ माना जाएगा और इसके अलावा कोई भी एक्सटेंशन जॉइंट कमिश्नर या एडिशनल कमिश्नर नहीं दे सकते। तो इस प्रकार से हम गणना करें तो 2 जून 2021 या उसके पहले जो भी Registration कैंसिल हो गए हों, उस केस में यह समयावधि 31/8/2021 को 90 दिन पूरे हो जाते हैं और उसे बढ़ाकर 30 सितंबर 2021 तक इस प्रकार की Application Notification number 34 of 2021 Central Tax का बेनिफिट लेकर की जा सकती है।
जहां पर 60 दिन का पीरियड 31 अगस्त 2021 को पूरा होता हो तो वह पीरियड 30 सितंबर 2021 तक बढ़ाया हुआ मान लिया जाएगा और उसके आगे भी 30 दिन का पीरियड सफिशिएंट कॉज होने पर कमिश्नर एक्सटेंड कर सकते हैं। इस प्रकार से देखा जाए तो जिन टैक्स पेयर्स का Registration 3 जुलाई 2021 या उसके बाद में कैंसिल हुआ हो, वे 30 सितंबर 2021 तक तो इस Notification number 34 of 2021 Central Tax का बेनिफिट लेते हुए एप्लीकेशन कर ही सकते हैं अपने Registration को वापस चालू करने के लिए। लेकिन यदि किसी कारणवश 30 सितंबर की डेट निकल भी जाती है तो उसके बाद में और 30 दिन का पीरियड कमिश्नर एक्सटेंड कर सकते हैं, लेकिन उसमें शर्त यही है कि प्रॉपर रीजन होना चाहिए, कमिश्नर को सेटिस्फेक्शन होना चाहिए। इसलिए मेरा अनुरोध तो यही है कि इस एक्सटेंशन के लिए वेट न करें और 30 सितंबर 2021 से पहले ही आप अपना Registration वापस चालू करवाने के लिए एप्लीकेशन कर दें। इसी प्रकार से जहां पर 30 दिन की समयावधि 31/8/2021 को समाप्त हो रही है तो उस केस में Notification number 34 of 2021 Central Tax के अनुसार ही वह समय सीमा 30 सितंबर 2021 तक बढ़ जाएगी और उसके आगे की समयावधि जॉइंट या एडिशनल कमिश्नर और बढ़ा सकते हैं 30 दिन के लिए और कमिश्नर और बढ़ा सकते हैं फर्दर 30 डेज के लिए। तो इस प्रकार से देखा जाए तो जिन टैक्स पेयर का Registration 2 अगस्त 2021 के बाद में कैंसिल हुआ हो तो उनके 30 दिन की समयावधि 31/8/2021 को पूरी होती है, जिसे इस Notification number 34 of 2021 के द्वारा ही आगे 30 सितंबर 2021 तक बढ़ाया हुआ माना जाएगा। यदि किसी कारणवश वे 30 सितंबर 2021 तक Application for Revocation of cancellation of Registration file नहीं कर पाते हैं तो उसके आगे 30 दिन के लिए जॉइंट कमिश्नर या एडिशनल कमिश्नर उस समय अवधि को एक्सटेंड कर सकते हैं और उसके भी आगे 30 दिन के लिए कमिश्नर उस समयावधि को एक्सटेंड कर सकते हैं। लेकिन इन दोनों ही केस में कमिश्नर का या जॉइंट कमिश्नर, एडिशनल कमिश्नर का डिस्क्रिशन है कि वे यदि सेटिस्फाई होते हैं, टैक्स पेयर का जो रीजन बताया है वह संतोषजनक है, तभी यह समय अवधि एक्सटेंड होगी। इसलिए पुनः मेरा अनुरोध है टैक्स पेयर से जिनका Registration कैंसिल हो गया है रिटर्न फाइल नहीं करने की वजह से, वे इस Notification का, सरकार के द्वारा दिए गए इस अवसर का लाभ उठाएं और 30 सितंबर 2021 से पहले एप्लीकेशन करके अपना Registration वापस चालू करवा दें। मुझे लगता है यह जो Circular है यह बहुत ही डिटेल्ड में हर एक चीज को पॉइंट वाइज क्लैरिफाई करता हुआ Circular है। हर सिचुएशन को बहुत ही अच्छे से CBIC ने क्लैरिफाई किया है। तो अब किसी भी टैक्स पेयर को कोई दुविधा नहीं रहनी चाहिए इस Notification का बेनिफिट लेने में और अपना Registration पुनः चालू करवाकर अच्छे से अपना बिजनेस आगे बढ़ाने के लिए।
आज के अंक में बस इतना ही। धन्यवाद। Please like, share and subscribe. आपको और किसी GST रिलेटेड विषय पर जानकारी चाहिए विशेषतः तो कमेंट्स में लिख सकते हैं। जय हिंद।